Welcome to Motion Fox Studios. दोस्तों, वाल्मीकि के द्वारा लिखी पांचवीं शताब्दी की Ramayan, जो हम सभी ने बचपन से ही किताबों और टीवी सीरियलों में देखते आ रहे हैं। जब जब धरती में हिंसा और पाप बढ़ता है, तब तब प्रभु विष्णु नए अवतार में सभी हिंसक पापियों को दंड देकर संसार को मुक्त करते हैं। और इसी प्रकार विष्णु के सातवें अवतार श्री राम सभी पापियों को विध्वंस करने धरती पर आते हैं। और उसके बाद क्या-क्या होता है ये तो आप सभी को पता ही है। उन्नीस सौ सतासी में रिलीज हुई रामानंद सागर की Ramayan, जो आज भी उसी Ramayan को लोग खूब पसंद करते हैं। आगे आने वाली नए जनरेशन को देखते हुए निर्देशक ओम राउत लोकप्रिय अभिनेता प्रभास को लेकर आदिपुरुष फिल्म को लेकर आने वाले हैं। लेकिन जिस तरीके का फिल्म के टीजर में विजुअल और सभी कैरेक्टर को दिखाया, उसे कई भक्तों को आहत पहुंचा है और उसके बाद से ही इस फिल्म को लेकर कई विवाद सृष्टि हुआ। और इसी बीच एक और Ramayan फिल्म की रिगार्डिंग प्रोड्यूसर अल्लू अरविंद, जो अल्लू अर्जुन के पिताजी हैं, उनके द्वारा पता चला है कि नए Ramayan फिल्म के काम चालू है और पिछले अठारह महीनों से प्री प्रोडक्शन में है और दो हज़ार तेईस में Ramayan की ओर से कुछ बड़ा अनाउंसमेंट किया जाएगा और ये भारतीय cinema का अब तक का सबसे बड़ा और सबसे महंगा प्रोजेक्ट होगा। इसे अनुमान लगाया जा रहा है कि दो हज़ार तेईस में कुछ बड़ा अनाउंसमेंट होने वाला है या फिर टीजर भी हो सकता है और ये नया Ramayan बिग स्केल में दिखाया जाएगा। और कास्टिंग को लेकर भी कई बड़े नाम सामने आए हैं, जैसे कि hrithik roshan, Ram Charan और ranbir kapoor. इसके अलावा खबर ये भी है कि लीड फीमेल कैरेक्टर यानी कि सीता के किरदार के लिए चुना गया है दीपिका पादुकोण को। अब जिस तरीके से फिल्म के मेकर्स ने इस फिल्म के बारे में जो कुछ भी कहा है, उसे उम्मीद किया जा सकता है कि आदिपुरुष फिल्म से ज्यादा ग्राफिक्स के मामले में और कॉन्सेप्ट के मामले में अच्छा होगा। वैसे इस Ramayan के बारे में आप लोगों का क्या राय है और आप लोग किस एक्टर को किन अवतार में देखना पसंद करोगे, वो भी कमेंट करके बता सकते हो।